हेलो फ्रेंड, नमस्कार। अभी तक आपका जो है PAN card Aadhaar card अगर लिंक नहीं हुआ आपका, तो 31 तारीख के बाद आपका जो है PAN card वह रिजेक्ट हो जाएगा, आप उसका यूज नहीं कर पाएंगे। आप जो है अपने आधार कार्ड को PAN card को लिंक करने के लिए आपको अपने नज़दीकी सीएससी ऑपरेटर के पास जाकर के आप कहीं से भी जो है अपने आधार कार्ड को PAN card को लिंक करा सकते हैं। आपको वहाँ पर 500 से लेकर के 1000 का पेनाल्टी आपको देना होगा। तो कैसे चेक करना है कि आपका जो है PAN card Aadhaar card से लिंक है या नहीं, उसके लिए आपको मोबाइल या लैपटॉप में जो है क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेने के बाद आपको इस लिंक पर चले आना है। मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस लिंक पर चले आएंगे। आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा लिंक आधार स्टेटस। तो फर्स्ट आप इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर अपने पेन नंबर को डालना है एंड आधार नंबर को डाल देने के बाद हमें वीव लिंक आधार स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। PAN number and Aadhaar number डालने के बाद हमें वीव लिंक आधार स्टेटस की ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा, your PAN number is already link to give Aadhaar number. आपका जो है PAN card Aadhaar card से ऑलरेडी लिंक है। अगर आपको यहाँ पर ऑलरेडी लिंक नहीं दिखा रहा है तो आपको इसी साइड पे आकर के अपने PAN card Aadhaar card को लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ से हम इस पेज को क्लोज कर देना है और यहाँ से हमें होम के ऑप्शन पर क्लिक करके मेन डैशबोर्ड पर चले जाना है। अब हमें यहाँ पर नीचे लिंक आधार के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लिंक आधार के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक दूसरा नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर enter the details verification and status का ऑप्शन, यहाँ पर आपको तीन स्टेप में फॉर्म को कंप्लीट करना है। यहाँ पर आपको डिटेल्स मिल जाएगा, जो है आपको यहाँ पर 1000 की पेनल्टी यहाँ पर आपको देनी पड़ेगी। आपने जो है अभी तक आपने Aadhaar card and PAN card को लिंक नहीं किए हैं, इसके लिए यहाँ पर कई बार डेट को चेंज किया जा चुका है। तो आपको यहाँ पर पेन नंबर डालना है एंड आधार नंबर डाल देने के बाद हमें यहाँ पर गेट वैलिडेट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर किन लोगों को जो है आधार कार्ड को PAN card से लिंक नहीं करना नहीं है, जिनको 80 साल से जो ऊपर के हैं उनको आधार कार्ड से PAN card की लिंक करने की ज़रूरत नहीं है।
करने की ज़रूरत।
अगर आप असम से हैं, मेघालय से हैं, जम्मू एंड कश्मीर से हैं तो भी आपको आधार कार्ड में PAN card लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कहीं भी स्टेट से हैं तो आपको अपने आधार कार्ड से PAN card को लिंक करना ज़रूरी है, नहीं तो आपका 31 तारीख से जो है आपका जो PAN card है वह रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
अगर आपको aadhar card pan card को लिंक करने में कोई भी समस्या आ रही है तो हमें कमेंट करिए, मैं उससे रिलेटेड आपको वीडियो बना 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 करके आपको अपने चैनल पर डाल दूंगा। आप इजीली वहां से देख करके आसानी से जो है अपना aadhar card को pan card से लिंक कर सकते हैं। तो हम आशा करते हैं कि हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, जय।